नमस्कार, मैं नाजमिन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। लगातार विदेशों से भी एक लहर और एक आवाज बार-बार गूंजती हुई, दोहराती हुई नजर आती है। यहाँ पर वो साबित करती है कि उत्तर पूर्वी इलाके में जो हिंसा हुई थी, उस हिंसा में जिस तरीके का माहौल बनाया गया था, जहाँ पर धर्मों के आधार पर लोगों को मारा पीटा गया था, जहां पर नाम पूछकर उन पर गोलियां चलाई गई थी, उस हिंसा में कितने मासूम लोगों की जानें गई हैं और यहाँ पर जो दंगे भड़काए गए हैं ये राजनीतिक पार्टियों का षड्यंत्र है। तो अब ऐसे में पहले एक खबर जब आई थी कि जावेद जो ज़रीफ है, जवाद ज़रीफ विदेश मंत्री हैं ईरान के, उन्होंने यहाँ पर कहा था समुदाय को लेकर कि अगर आप मुसलमान समुदाय को ऐसे परेशान करेंगे और नागरिकता संशोधन कानून के तहत आप उनकी नागरिकता को लेकर सवाल खड़े करेंगे तो आप पर कई हमले और कई आरोप हम भी लगा सकते हैं और ऐसे कदम ना उठाएं, इसकी हिदायत ईरान के ये विदेश मंत्री देते हुए नजर आए थे। जिसके बाद भारत से ये कहा गया था कि इनकी इन बातों को लेकर ईरान के सर्वोच्च नेता हैं, उनको कहा गया था कि आप इनको समझाइए कि हमारा आंतरिक मुद्दा है, इसमें दखल ना दे, अगर आप दखल देंगे तो आपके खिलाफ भी एक्शन लिया जा सकता है। तो ऐसे में जब सर्वोच्च नेता ayatollah ali khomeini को ये कहा गया था तो उस वक्त वहां पर ये बातें सामने आई थी कि आंतरिक मुद्दा है, लेकिन अब यहाँ पर खुद ये सर्वोच्च नेता ayatollah ali khomeini बोलते हुए नजर आ रहे हैं कि यहाँ पर सच में मुस्लिम समुदाय को परेशानी है, अगर आप परेशानी में डालेंगे तो इस्लामिक जो जगत के लोग हैं वो आपसे दूर चले जाएंगे। ईरान और भारत का संबंध अच्छा है, लेकिन ईरान और अमेरिका का संबंध अच्छा नहीं है, क्योंकि कासिम सुलेमानी की जान जाने की वजह, उनकी मौत के पीछे का कारण अमेरिका ही है। अमेरिका ने ही उन्हें मारा है, जिसकी वजह से उनके संबंध अच्छे नहीं हैं, लेकिन भारत और ईरान के संबंध अच्छे हैं, जिसको लेकर ईरान चेतावनी देता है कि अगर आप इनके नरसंहार को लेकर नहीं सोचेंगे, इनकी नागरिकता को लेकर नहीं सोचेंगे, तो इस्लामिक जगत के कई लोग आपसे दूर चले जाएंगे। और ईरान खुद कहता है, चुनौती देता है कि यहाँ पर कड़े कदम उठाए जा सकते हैं अगर आप धर्म के आधार पर राजनीति करेंगे और आप धर्म के आधार पर इस एक्ट को लेकर इस तरह की चुनौती देते हुए अपनी ही जनता को नजर आएंगे।
यहाँ बातें ये समझ में नहीं आती कि विदेश में समझ चुके हैं कि इसके खिलाफ है, जनता के खिलाफ है, लेकिन भारत सरकार क्यों नहीं समझ रही है? मोदी सरकार क्यों डंके के चोट पर एक ही बात बोलती है कि इसमें कोई बदलाव नहीं होगा, चाहे कुछ भी हो जाए। लेकिन आम जनता जो अभी भी वहाँ धरने पर बैठी है, जिससे उन्हें परेशानी हो रही है, उसको लेकर अगर विदेश में आवाज़ उठ सकती है, विदेश के लोग ये सलाह दे सकते हैं कि यहाँ पर सच में धर्म के आधार पर हो रहा है, चाहे एक देश दूसरे देश को पसंद ना करता हो, लेकिन जो बातें कही जा रही हैं वो कहीं ना कहीं सही भी है। यहाँ उत्तर पूर्वी इलाके में जो नरसंहार हुआ था वो आम जनता का हुआ था, यहाँ पर धर्म के आधार पर नहीं जज किया जा सकता। यहाँ आम लोगों की जाने गई थी और इस जान की वजह लापरवाही और इस जान की वजह भड़काऊ बयान और ऐसी राजनीति है जो इन उपद्रवियों को घुसाती है और वहाँ पर हिंसा को भड़काती है। तो इस मुद्दे को लेकर अगर विदेश में इसकी लहर जाएगी तो अपनी भारत की छवि कैसी दिखाई देगी, इसको तो सोचना चाहिए। अगर अपनी भारत की छवि को लेकर सोचना है, अगर जनता को लेकर नहीं सोच रहे हैं, नागरिकता संशोधन कानून को लेकर नहीं सोच रहे हैं, कम से कम उसकी छवि के बारे में तो सोचिए। अगर छवि खराब करनी है तो अगर आप नहीं मानते हैं तो ये सही है, अगर छवि को बचाना है तो कुछ ना कुछ सोचना ज़रूर पड़ेगा। अब इस तमाम मुद्दों को लेकर आपका क्या कहना है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और देखते रहें SPN9news।